हेलो माय फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल new sai classes में। आज हम लोग देख रहे हैं क्लास टेंथ की मैथ One shot video की श्रृंखला में अपना दूसरा वीडियो। हमने एक वीडियो प्रोवाइड किया है आपको निर्देशांक ज्यामिति का, जिसकी लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में आज डाल दूंगा, उसको आप लोग देख सकते हैं जाके। निर्देशांक ज्यामिति के जो क्वेश्चन मैंने बताए हैं उससे ज़्यादा क्वेश्चन आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। आज जो है मैं त्रिकोणमिति की का वीडियो लेकर आया हूं, जिसमें से पूरे क्वेश्चन मैं बताऊंगा और जो है हाइट एंड डिस्टेंस का एक वीडियो अलग से बनाऊंगा इसका, इसी के बाद जो है। तो आइए देखते हैं ये वीडियो त्रिकोणमिति का क्लास टेंथ। तो यहां पर देखिए क्वेश्चन है आपका साइन छत्तीस, पहला क्वेश्चन वहां से आप लेते हैं। क्वेश्चन है आपका साइन छत्तीस, साइन छत्तीस अपान कास चौवन, अपान कास चौवन। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, लेकिन बहुत बार बोर्ड के एग्जाम में पूछा गया है। कास छत्तीस साइन चौवन। अब देखिए आपको प्रूव करना है टू के इक्वल, तो यहां पर आप क्या करोगे, साइन नाइन्टी माइनस थीटा का फॉर्मूला लगाओगे। साइन नाइन्टी, अब यहां पर ज्यादा आपको सोचने की आवश्यकता नहीं होती है, डिनोमिनेटर को नॉमिनेटर से माइनस कर देते हैं, इसी प्रकार का कुछ सिस्टम होता है। नाइन्टी माइनस का फिफ्टी फोर कर देंगे यहाँ पर, और अपान में हो जाएगा आपका कास फिफ्टी फोर। फिर यहाँ पर आपका हो जाएगा, इसमें भी यही करते हैं, कास नाइन्टी माइनस का फिफ्टी फोर कर देंगे यहाँ, और ये आपका हो जाएगा साइन फिफ्टी फोर। अब यहाँ पर चेंज है साइन नाइन्टी माइनस थीटा में, तो ये आपका हो जाता है कास फिफ्टी फोर और अपान में ये हो जाएगा <coughs> कास फिफ्टी फोर, और ये आपका कास नाइन्टी माइनस थीटा, ये भी हो जाएगा साइन फिफ्टी फोर अपान साइन फिफ्टी फोर। अब यहाँ पर जब इसको कैंसिल आउट करेंगे तो इसकी वैल्यू वन और ये भी वन, तो वन वन कितने हो जाएंगे आपके, टू हो जाएंगे। इस प्रकार से पहला क्वेश्चन सॉल्व किया। अगले क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर टू है, वो कह रहा है कि sine A minus B, sine A minus B equal to आपको दिया है एक बटा दो। तो यहां पर ये देखिए कि sine A minus B, sine theta में वन बाई टू किसकी वैल्यू होती है, साइन थर्टी की होती है। कितनी होती है, साइन थर्टी की वैल्यू होती है। तो यहां से हमने ए माइनस बी की वैल्यू क्या निकाली, थर्टी निकाली। कितनी निकाली, थर्टी। क्वेश्चन नंबर वन बना दिया। अगला कह रहा है कि कॉस ए प्लस बी क्या है, cos A plus B, cos A plus B is equal to दिया है आपको वन बाई टू। तो कॉस ए प्लस बी यानी cos theta one by two, cos theta में वन बाई टू किसकी वैल्यू होती है, कॉस सिक्सटी की होती है। किसकी होती है, कॉस सिक्सटी की होती है। तो ये हो गया आपका A plus B equal to sixty, equation number two. और वहां पर दे रखा है कि जीरो।
is less than A plus B and equal to 90 and less than. तो इसमें कह रहा है कि ए जो है कोण ए जो है कोण बी से क्या है, बड़ा है, तो आपको ए और बी की वैल्यू निकालनी है, वहां पर दिया गया है। तो यहां से दोनों समीकरणों को हल कर लेते हैं। ए माइनस का बी इक्वल टू कितना, 30। अब यहां पर आपका हो जाएगा बी कैंसिल आउट हो जाएगा जोड़ने पर, तो यहां पर आपका आ जाएगा टू ए इक्वल टू कितना, 90, तो ये आपका हो जाएगा 45। तो यहां से आपकी ए की वैल्यू कितनी आ गई, 45 आ गई। अब ए की वैल्यू जब आ गई तो किसी इक्वेशन में इसको रख सकते हैं, ये 45 यहाँ पर माइनस का बी इक्वल टू 30। अब बी को उधर लेकर चले जाते हैं, 30 को उधर ले आते हैं, तो 45 माइनस थर्टी इक्वल टू बी। तो बी की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, 15 डिग्री। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कोण जो है ए प्लस बी का मान जो है क्या है, वो जीरो से बड़ा है और 90 से छोटा है। इस चीज को प्रूव कर दिया, क्योंकि ए की वैल्यू कितनी 45 है और बी की वैल्यू कितनी है 15 है, दोनों का ऐड कितना आएगा 60। तो वहां पर दे रहा है कि 90 जो है उससे बड़ा है, तो ये चीज क्लियर हो गई। और ये कोण जो है जीरो से बड़ा है, और वहां पर ये चीज देखिए ए जो है बी से बड़ा है, तो ए की वैल्यू 45 है और बी की वैल्यू कितनी है 15 है, इसलिए वो उससे बड़ा हो गया। ये क्वेश्चन हो गया। अब आप तीसरा क्वेश्चन ले लीजिए। हमारा थर्ड क्वेश्चन देखिए क्या लिखा है, यहां पर है tan 35, tan 40 और tan 45 और tan 50 है और tan 55 है। इसको क्या करना है, इसको प्रूव करना है किसके बराबर, 1 के इक्वल। तो यहाँ पर जिसकी वैल्यू मालूम है उसको रखेंगे। तो यहाँ पर देखिए इन दोनों में रिलेशन बन सकता है, इन दोनों में रिलेशन बन सकता है। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, 90 माइनस का अगर 55 कर देंगे, 90 माइनस का 55 जब आप कर दोगे तो यहाँ पर 35 आ जाएगा। और और यहाँ पर क्या कर देंगे, tan 90 माइनस का अगर 50 कर देंगे तो यहाँ पर भी 40 आपको मिल जाएगा। tan 45 की वैल्यू आपको गिवन है 1 होती है, और जिसके मान को चेंज नहीं करना उसको ऐसे ही रख देंगे tan 55। अब यहाँ से देखिए tan 90 माइनस फिफ्टी फाइव यानी कि ये हो जाएगा cot 55, cot 55। यहाँ से एक काम करते हैं, 55 को इसके पास में कर लेते हैं, tan 55 ये भी हो जाएगा। यहाँ पर tan 90 माइनस थीटा तो ये आपका cot 50 हो जाएगा। कितना हो जाएगा cot 50, और ये आपका tan 50 हो जाएगा। और यहाँ पर एक सूत्र होता है, इस सूत्र को मैं बता दूं यहाँ, चूंकि cot theta into tan theta equal to आपका 1 होता है, तो यहां से इसकी वैल्यू 1 हो गई और इसकी वैल्यू भी हो गई, यानी 1 इंटू वन इक्वल टू कितना 1, ये आपका आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ आपको लेकर चलेंगे हम। बहुत तेजी से अगर हो रहा होगा तो कमेंट करिएगा, अगले वीडियो में थोड़ा सा हम आसान से करेंगे। अगला क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर 4, क्या कह रहा है, कह रहा है कि त्रिभुज एबीसी में सिद्ध करना है आपको tan B plus C by two और equal to cot A by two. तो यहाँ पर आप देखिए त्रिभुज के तीनों कोणों का मान कितना होता है, ये आपका होता है 180। कितना होता है, 180 हो जाता है। तो यहाँ से आप देखिए आपको b प्लस सी एक तरफ चाहिए, a बाई टू एक तरफ चाहिए। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, b प्लस सी एक तरफ कर दिया, उसके बाद में यहाँ पर कर देंगे 180 माइनस का a। अब वहाँ पर हाफ एंगल में है तो यहाँ पर आप दो से भाग कर दीजिए, यहाँ पर दो से आपने भाग कर दिया। अब देखिए जो आपको सेम कंडीशन चाहिए, जैसे मान लीजिए tan b plus C by two है, तो जो इस साइड वाला होता है जो जिसमें दो पद होते हैं, जैसे b और c है, a प्लस बी है, तो उस उसमें जो दिया होता है जो Trigonometric फंक्शन उसको हम रखते हैं। जैसे मान लीजिए वहां tan दिया है तो आप यहाँ पर क्या लेंगे, बोथ साइड आप tan ले लेंगे, तो यहाँ पर भी आपने tan ले लिया। अब यहाँ पर ये आपका क्रॉस हो गया, 90 माइनस ए बाई टू हो गया, तो ये चीज एक साइड आपकी आ गई। अब tan 90 माइनस थीटा क्या होता है, ये आपका होता है कॉट थीटा, तो कितना हो जाएगा कॉट ए बाई टू, यही आपको प्रूव करना था। तो ये देखिए आपका प्रूव हो गया है। चार क्वेश्चन मैंने बताया, चारों क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं बोर्ड के एग्जाम के हिसाब से, और ये जितने भी क्वेश्चन मैंने लिए हैं सारे क्वेश्चन जो है आपके बहुत ही महत्वपूर्ण हैं बोर्ड के हिसाब से, 2023 के हिसाब से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अब की बार जो है सरसमकाओं का दो सालों से जो है आपका आपके सिलेबस से सरसमकाओं को हटा दिया गया है, इसलिए मैंने सरसमकाओं को नहीं लिया है, लेकिन बाद में एक एक वीडियो जो है बनाऊंगा, मैंने बताया था, जिसमें एक नंबर के क्वेश्चन होंगे, तो उसको जो है आपको जरूर देखना है। क्वेश्चन नंबर लेते हैं फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, यहां से देखिए सवाल हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, टू कॉट फिफ्टीन अपॉन में टेन सेवेंटी फाइव और माइनस का टू साइन तीस कॉट पैंतालीस और सेक साठ, सेक साठ, इनकी क्या करनी है आपको, वैल्यू ज्ञात करनी है। तो यहां पर देखिए क्या करेंगे, टू कॉट में क्या करेंगे आप, 90 माइनस का जो नीचे एंगल दिया है वो कर देंगे, 75 अपान में कितना हो जाएगा tan 75 minus two sine तीस की वैल्यू आपको गिवन है one by two, cot forty five की वैल्यू गिवन है वन, और सेक साठ की वैल्यू कितनी होती है, ये आपकी होती है दो, सॉरी दो हो जाती है केवल, क्योंकि कॉस साठ की वैल्यू होती है वन बाई टू, तो सेक साठ की कितनी हो जाएगी, केवल दो हो जाएगी। इस दो से इस दो को हमने कैंसिल आउट कर दिया। यहां पर देखिए two cot ninety minus theta क्या होता है, ये आपका टेन हो जाता है, तो टेन सेवेंटी फाइव हो जाएगा, क्या हो जाएगा टेन सेवेंटी फाइव अपॉन में टेन सेवेंटी फाइव और माइनस का यहाँ पर क्या बचा केवल दो, तो यहां से इसको जब कैंसिल आउट करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा दो माइनस दो मीन्स जीरो, इसका मान कितना आ जाएगा जीरो आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन भी ले लेते हैं।
Question number six, question number six लेते हैं। ये आपका दिया गया है five cos square sixty, five cos square sixty plus four sec square thirty, four sec square thirty और क्या है, और दिया गया है माइनस का टेन फोर्टी फाइव, माइनस का टेन स्क्वायर फोर्टी फाइव और उसके बाद प्लस का कॉस स्क्वायर नब्बे, प्लस का कॉस स्क्वायर नब्बे। तो यहाँ से अब देखिए मान रखेंगे पांच, कॉस साठ की वैल्यू कितनी होती है one by two, one by two का ये होल ऑफ स्क्वायर हो जाएगा। फोर सेक तीस, सेक तीस का मान क्या है, ये आपका होता है दो बटे में रूट तीन, दो बटे में रूट तीन का square minus tan forty five की वैल्यू वन का स्क्वायर प्लस कास नब्बे, कास नब्बे का मतलब है ये आपका जीरो होता है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा five, one by two, one by two means five by four हो जाएगा, प्लस का फोर यहाँ पर हो जाएगा फोर बाई आपका रूट कैंसिल हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, यहाँ पर माइनस का वन। अब इसको कुछ नहीं करना, आपको इसको सॉल्व कर लेना है। थ्री और फोर का एलसीएम कितना होगा ट्वेल्व। अब देखिए यहाँ फाइव है और यहाँ पर, यहाँ पर फोर है तो यहाँ पर थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो कितना हो जाएगा आपका फिफ्टीन, और यहाँ पर फोर फोर या सिक्सटीन, और यहाँ पर किससे मल्टीप्लाई होना है आपका फोर से होगा, क्योंकि फोर यहाँ पर इसमें जब अगर मल्टीप्लाई करेंगे फोर से तभी आपका क्लियर होगा, चार चौक सोलह चौको चौंसठ हो जाएगा प्लस का, और ये माइनस का आपका कितना हो जाएगा बारह। अब क्या करना है आपको, इसको कर, मल्टी जोड़ करके सॉल्व कर लेना है, पांच चार नौ और छह एक सात माइनस का बारह बटे में बारह, तो ये आपका कितना आ जाएगा सात और सात से गया छह, सड़सठ बटे में बारह, ये आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ आपको ले चलेंगे। ये सारे क्वेश्चन जो है दो दो नंबर के हैं, इसमें कुछ क्वेश्चन चार नंबर के भी आते हैं। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, बहुत ही ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा पूछा जाता है। क्वेश्चन क्या है, साइन थ्री ए यहां पर दिया गया है, साइन थ्री ए बराबर आपको दिया गया है मान कितना, कॉस ए माइनस छब्बीस, कॉस ए माइनस का छब्बीस आपको ये दिया गया है। अब यहां पर देखिए जहां थ्री ए एक न्यून कोण है, न्यून कोण का मतलब समझ रहे हैं आप 90 से कम है, ए का मान आपको ज्ञात करना है। तो यहां पर क्या करेंगे आप, कॉस ए माइनस छब्बीस दिया है, इसको भी आप कॉस में कन्वर्ट करिए, तो ये आप मान लीजिए यहां पर ऐसे कर देंगे 90 माइनस का थ्री ए, तभी ये साइन थ्री बना होगा, ये होगा कॉस ए माइनस का कितना 26 हो गया। अब यहां से देखिए कॉस से कॉस कैंसिल आउट हो जाएगा, 90 माइनस का आपका बचेगा थ्री ए इक्वल टू कितना हो जाएगा ए माइनस का 26 हो जाएगा, क्या हो जाएगा ए माइनस ट्वेंटी सिक्स। अब यहाँ पर क्या करेंगे, एंगल एक तरफ कर लीजिए तो ये थ्री ए उधर जाएगा तो ये आपका हो जाएगा फोर ए, और वो इधर आएगा तो कितना हो जाएगा छह और नौ दो ग्यारह। अब यहां से फोर से सॉल्व कर दीजिए तो कितना हो जाएगा टू और थ्री, चार दूनी आठ, तीन बचा, और यहाँ पर चार नौ छत्तीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा? चार नौ छत्तीस हो जाएगा। अब यहाँ से ए की वैल्यू आपने कितनी निकाली? 29। आपको निकालना क्या था? इसी की वैल्यू निकालनी थी। क्या निकालनी थी? यहाँ पर ए का मान आपको ज्ञात करना था। अब अगर यहाँ पर यह भी प्रूव करना है कि थ्री ए जो है न्यून कोण है, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, थ्री ए इंटू क्या हो जाएगा 29। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा तीन नौ सत्ताईस, तीन दूनी छह दो आठ, कितने वो कितना हो जाएगा 90 से लो है, वो 90 से कितना है कम है, तो वो क्या होगा न्यून कोण हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है आपका? क्वेश्चन नंबर एट है टू एक्स टेन स्क्वायर साठ प्लस का थ्री एक्स कॉस स्क्वायर साठ minus sorry equal to two twenty seven है, सेक स्क्वायर पैंतालीस बटे में फोर कॉस स्क्वायर थर्टी। आप देखिए इसको क्या करेंगे, यहां से x की वैल्यू गिवन करनी है यहां पर, तो टू एक्स हो जाएगा टेन स्क्वायर साठ का मतलब रूट थ्री का होल ऑफ स्क्वायर और प्लस का थ्री एक्स, थ्री एक्स उसमें दिया गया है, कॉस स्क्वायर साठ का मान कितना होता है वन बाई टू का whole of square equal to ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, सेक पैंतालीस की वैल्यू होती है रूट टू, रूट टू का होल स्क्वायर और कॉस तीस की वैल्यू होती है, कॉस तीस की वैल्यू हो जाएगी कितनी under root three by two का होल ऑफ स्क्वायर। अब इसको करते हैं सॉल्व, तो यहाँ पर हो जाएगा टू एक्स रूट हट जाएगा केवल, तो यहाँ पर थ्री हो जाएगा प्लस का थ्री एक्स और यहाँ पर हो जाएगा वन बाई में फोर इक्वल टू ये हो जाएगा twenty seven into two upon में फोर इंटू कितना थ्री हट, रूट हटेगा केवल, तो यहाँ पर हो जाएगा फोर, फोर से फोर कैंसिल आउट कर देंगे। अब यहाँ पर आपका एलसीएम वन है तो एलसीएम कितना आ जाएगा फोर, यहाँ पर चार तीन दूनी छह चौक चौबीस एक्स हो जाएगा, कितना हो जाएगा चौबीस एक्स प्लस का तीन एक्स बराबर में कितना हो जाएगा सत्ताईस, यहाँ से काट देंगे तीन नवा सत्ताईस, तो नौ दूनी अट्ठारह हो जाएगा। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो चौबीस तीन कितना हो जाएगा भैया सत्ताईस एक्स हो जाएगा, यहाँ पर चार गुणे अट्ठारह हो जाएगा, चार गुणे अट्ठारह। अब यहाँ नौ से काट देते हैं, नौ दूनी अट्ठारह, नौ त्रिक सत्ताईस, तो x का मान कितना आ जाएगा आपका चार दूनी आठ बटे में तीन, x की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी आठ बटे में तीन आ जाएगी। अब चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम आपको लेकर चलेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन देखिए दिया गया है question number nine, question number nine, question number nine क्या है, कॉट ए का मान बताना है, जबकि आपको दिया गया है three cos A, three cos A minus four sine A, minus four sine A, four sine A बराबर टू कॉस ए और प्लस का दिया गया है थ्री साइन ए, प्लस का थ्री साइन ए। अब यहां से आपको कॉट ए की वैल्यू निकालनी है, तो पहले क्या करें, थ्री कॉस ए दिया गया है, इसको लाएंगे इस साइड, तो थ्री कॉस ए माइनस का क्या हो जाएगा टू कॉस ए। अब ये फोर साइन ए माइनस का उधर ले जाएंगे तो फोर साइन ए हो जाएगा प्लस का, और यहां पर है थ्री साइन ए।
तो यहाँ से आपका कितना हो जाएगा, थ्री कॉस ए से निकालेंगे तो ये हो जाएगा कॉस ए और ये हो जाएगा सेवन साइन ए। कितना हो जाएगा, सेवन साइन ए। अब साइन ए को इसके नीचे लाएँगे तो कॉस ए बटे में क्या हो जाएगा भैया, साइन ए हो जाएगा और बराबर सात। और कॉस ए जो बटे साइन क्या होता है, कॉट ए होता है। आपको मान किसका निकालना था, कॉट ए का, तो ये आपका मान हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर है आपका टेन। क्वेश्चन नंबर कौन सा है, टेन नंबर क्वेश्चन है। यहां पर देखिए क्या दिया गया है आपको, प्रूव करने वाला सवाल है। साइन थीटा दिया है, उसके बाद कॉस 90 माइनस थीटा दिया है, कॉस 90 माइनस थीटा और प्लस दिया है कॉस थीटा, कॉस थीटा और साइन 90 माइनस का थीटा। आपको प्रूव करना है वन के इक्वल। क्या करना है, वन के इक्वल इसको प्रूव करना है। तो यहाँ पर देखिए sine A cos B cos A sine B, वो फार्मूला भी आप इस्तेमाल कर सकते हो यहाँ पर, उससे भी आपका सॉल्व हो जाएगा। और ऐसे भी कर सकते हैं आप। देखिए मैं दो तरीका बता रहा हूं इसका। इसका फार्मूला ये लिखा है sine A cos B plus cos A sine B, तो ये आपका डायरेक्ट फार्मूला होगा थीटा और प्लस नाइनटी माइनस थीटा। अगर ये ब्रेकट हम ना लगाएं तो ये हो जाएगा और थीटा से थीटा कैंसिल हो जाएगा, तो साइन नब्बे की वैल्यू कितनी होती है, वन आ जाएगी। एक तरीका आपका ये हो गया। दूसरा तरीका क्या है कि यहाँ पर आप करोगे साइन थीटा हो गया और कॉस नाइनटी माइनस थीटा क्या होता है, वो भी आपका साइन थीटा हो जाता है, और ये आपका हो जाएगा कॉस थीटा और साइन नाइनटी माइनस थीटा क्या होगा, कॉस थीटा हो जाएगा। तो यहाँ पर साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा और यहाँ पर आपका कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा और इसकी वैल्यू क्या होती है, वन। तो आप चाहे ये तरीका लगाइए चाहे ये तरीका लगाइए, दोनों तरीकों से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे हम आपको लेकर के। क्वेश्चन नंबर आपका इलेवन है और वो क्वेश्चन दिया गया है tan theta is equal to four by three. Most important question ये भी है, ये एक सवाल आता है tan ए माइनस बी करके आ जाता है। अब यहां पर आपको प्रूव करना है क्या, टू साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा, और ये आपका दिया गया है cos square theta minus sine square theta, ये चीज दी गई है। ये आपका फार्मूला होता है साइन टू थीटा का। किसका फार्मूला होता है, साइन टू थीटा का। लेकिन वहां पर आप थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा इसका लगाना। यहां पर ऐसे भी कर सकते हैं, साइन टू थीटा इसका मान हो जाता है और tan टू थीटा हो जाएगा, तो वहां से थोड़ा सा मान निकालना थोड़ा कठिन हो जाएगा। यहां पर आप पाइथागोरस की थ्योरम ही लगा दीजिए। यहां पर जब पाइथागोरस की थ्योरम लगाएंगे तो ये क्या होता है, लंब बटा आधार। तो लंब कितना है चार और आधार कितना है तीन। तो यहाँ पर करेंगे कर्ण में क्या होता है, चार चौक सोलह, तीन त्रिका नौ, सोलह नौ पच्चीस, यानी कि ये आपका आ जाएगा पांच। तो यहां से आप सबके मान आपको क्लियर हो गए। आपको रखना है two sine theta into cos theta upon में कॉस स्क्वायर थीटा माइनस का साइन स्क्वायर थीटा। तो यहां से आप रखोगे मान टू साइन थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, लंब, लंब बटा कर्ण, पांच बटे चार बटे में पांच हो जाएगा। और यहां से कॉस थीटा का मान तीन बटे पांच हो जाएगा, तीन बटे पाँच। और cos theta cos square theta की वैल्यू कितनी है? कास थीटा का मान आधार बटे कर्ण, तीन बटे पाँच का होल स्क्वायर हो जाएगा और माइनस ये हो जाएगा आपका चार बटे पाँच का होल स्क्वायर। फिर अब यहाँ पर हो जाएगा आठ, चार दूनी आठ त्रिक चौबीस बटे में पच्चीस और पूरे का बटा हो जाएगा नौ बटे पच्चीस और माइनस सोलह बटे पच्चीस। अब इसको जरा सॉल्व करेंगे तो आपका हो जाएगा पच्चीस, ये हो जाएगा चौबीस और यहाँ पर आपका हो जाएगा पच्चीस और यहाँ पर नौ माइनस का सोलह, पच्चीस से पच्चीस कैंसिल आउट कर दीजिए तो यहाँ पर कितना हो जाएगा चौबीस बटे में माइनस का सात, ये आपका आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं, question number thirteen. Question number thirteen भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन चार नंबर में आया, आया था 2019 में। तो यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, three x one equal to दिया है आपको कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा, और यहाँ से हम एक्स वन का मान निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, कॉसेक थीटा बाई थ्री आ जाएगा, ये आ जाएगा। अब फिर क्या करें, उसके बाद दिया गया है आपको थ्री बाई एक्स टू का मान, ये आपको दिया गया है कॉट थीटा, कितना दिया गया है कॉट थीटा। तो यहाँ से अगर वन बाई एक्स टू का मान निकालोगे तो क्या हो जाएगा, कॉट थीटा बटे में तीन हो जाएगा। अब आपको सॉल्व कहाँ से करना है, यहाँ से थ्री एक्स का एक्स वन का स्क्वायर और minus one by x two का होल ऑफ स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर थ्री है। अब यहाँ पर आप इसके मान रखोगे, एक्स वन का एक्स वन का होल स्क्वायर करेंगे तो ये आपका हो जाएगा कॉसेक स्क्वायर थीटा बाई तीन त्रिक का नौ हो जाएगा। और यहाँ पर जब आप करोगे तो cot square theta by nine. अब यहाँ से आप क्या करेंगे, तीन कॉमन ले लेंगे, नाइन कॉमन ले लेंगे, तो ये आपका हो जाएगा कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस का कॉट स्क्वायर थीटा, तो तीन त्रिक का नौ हो जाएगा, वन बाई थ्री। और देखिए यहाँ पर one plus cot square theta बराबर होता है cosec square theta, one plus cot square theta, और कॉट स्क्वायर किधर कर देंगे तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। तो आपका आंसर वन कितना आ जाएगा, वन बाई थ्री। आइए देखते हैं अगला question, question number thirteen, question number thirteen देखिए क्या दिया गया है, एकदम यूनिक क्वेश्चन है। इस प्रकार के क्वेश्चन भी आ जाते हैं कभी-कभी। वन माइनस का sine theta plus cos theta बटे में one plus sine theta, one plus sine theta बराबर फोर। अब देखिए वहां पर क्या दिया गया है कि थीटा की वैल्यू जो है 90 से क्या होनी चाहिए, छोटी दी गई है। तो यहां पर क्या होगा, यहां पर हर इसके इक्वल कर लेंगे तो ये हो जाएगा वन माइनस साइन थीटा और वन प्लस साइन थीटा।
हर बराबर ऊपर पावर है, ऊपर का जो है कॉमन कर लेंगे कॉस थीटा, अब ये क्रॉस में चला जाएगा वन प्लस साइन थीटा हो जाएगा और यहाँ पर आपका हो जाएगा वन माइनस का साइन थीटा और बराबर में चार। Sine theta sine theta cancel कर दीजिए, एक एक कितना हो जाएगा दो, दो कॉस थीटा। अब यहाँ पर हो जाएगा a minus b a plus b, तो a square minus b square यानी कि वन माइनस साइन स्क्वायर का साइन स्क्वायर थीटा बराबर चार हो गया, तो दो दुन्नी हो गया चार। तो यहाँ पर हो जाएगा कॉस थीटा और one minus sine square theta बराबर भी भैया क्या हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, ये भी हो जाएगा अपान में टू, ये आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ पर one upon cos theta mean sec theta, sec theta बराबर दो, सेक थीटा में दो किसकी वैल्यू होती है, सेक साठ की वैल्यू होती है, किसकी होती है साठ की। तो थीटा की वैल्यू भैया कितनी आ जाएगी साठ। यहाँ पर क्या दिया है कि थीटा जो है 90 से क्या है छोटा है, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि थीटा वाकई में 90 से क्या है छोटा है। अगले क्वेश्चन की तरफ ले चलेंगे आपको, क्वेश्चन नंबर 14। 14 में दो पार्ट हैं, त्रिभुज एबीसी दिया गया है। एक तरह इस प्रकार का सवाल मैं बता चुका हूं आपको, A plus B plus C बराबर 180 त्रिभुज के तीनों कोणों का मान होता है, इसलिए वो त्रिभुज बार बार शो करता है कि त्रिभुज एबीसी सिद्ध करो। तो यहाँ पर A plus B plus C equal to one eighty है, तो यहाँ पर आप क्या करोगे, अब यहाँ पर देखिए बी प्लस सी को इधर जरूरत है, तो हम क्या करेंगे बी प्लस सी को इधर रोक लेंगे और उसको उधर कर देंगे ए को। अब मैंने क्या बताया था कि जो, जो चेंज नहीं हो रहा एंगल उसको हम इस साइड में रखेंगे, जैसे b plus C by two जिसमें है, मतलब कि जिसमें दो एंगल जुड़ करके हाफ होता है उस तरह के जो साइड का जो फंक्शन होगा उसको लेंगे। जैसे सेक है यहाँ पर, तो हम किसको लेंगे, सेक को ले लेंगे। तो यहाँ पर हमने क्या ले लिया, बोथ साइड हमने ले लिया सेक, और यहाँ पर हाफ में चल रहा है तो यहाँ पर पहले ही हाफ कर देंगे हम, हाफ कर दिया, उसके बाद हमें सेक लेना है। अब हमने क्या ले लिया, सेक ले लिया, तो ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्रॉस करेंगे 90, तो सेक 90 माइनस थीटा क्या होता है, कॉसेक हो जाता है। क्या हो जाता है, कॉसेक ए बाई टू हो जाता है। अब उसके बाद उसी प्रकार से आपको ये क्वेश्चन भी कर लेना, सेम वही कंडीशन रहेगी यहाँ पर भी, तो ये क्वेश्चन आप अपने मन से कर लेंगे। चलिए, तो हमने क्वेश्चन नंबर 14 तक पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है। क्वेश्चन नंबर 14 तक आपके पूरी तरह से कंप्लीट हो चुके हैं क्वेश्चन। अब आपके क्वेश्चन केवल बचे हैं पांच, सॉरी सात क्वेश्चन आपके बचे हुए हैं। अब यहां से देखिए हम लोग करते चले जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 15 यहां से देखिए, क्वेश्चन नंबर 15 जो है आपका नोट है, तो यहां से आप क्या करोगे, सीधे सीधे मान रखते हैं यहाँ पर x हो जाएगा, tan 45 की वैल्यू कितनी हो जाएगी 1, और cos 60 की वैल्यू कितनी हो जाएगी 1 by two, equal to sine sixty की वैल्यू कितनी होती है, ये हो जाएगी रूट थ्री बाई में टू, और cot 60 की वैल्यू कितनी होती है वो हो जाती है वन बाई रूट थ्री। और यहां से आपको x का मान निकालना है, रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, टू से आपका टू कैंसिल आउट हो गया, तो x बराबर कितना बचा, वन बच गया। ये क्वेश्चन नंबर आपका 15 हो गया।
अब हम क्वेश्चन नंबर 16 को लेंगे यहाँ से। tan ए बराबर कॉट बी दिया गया है, क्या दिया गया है, tan ए बराबर कॉट बी दिया गया है। दो दो नंबर के क्वेश्चन है भैया, ये दिया गया है, आपको सिद्ध करना है ए प्लस बी बराबर 90, तो उससे इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। यहां से करिए, tan है तो यहाँ पर क्या होगा, पहले कर देंगे हम इसको कॉट 90 माइनस थीटा कर दें, यानी कि 90 माइनस ए कर दें, और यहाँ पर आपका कॉट बी हो जाएगा। सेम एंगल कर देंगे तो फिर एंगल आपकी क्रॉस हो जाती है। तो यहाँ पर आपका क्या बचेगा, 90 माइनस का ए इक्वल टू क्या बचेगा, बी। ए को ट्रांसफर करेंगे उधर तो ए प्लस बी बराबर कितना हो जाएगा, 90। आपको यही प्रूव करना था। ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हुआ। अगला क्वेश्चन है कॉस थीटा, कह रहा कि कॉस थीटा बराबर में एक बटा दो दिया है, तो आपको कॉस फोर थीटा की वैल्यू आपको निकालनी है। इस प्रकार के क्वेश्चन भी आ जाते हैं। तो यहां से देखिए कॉस थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, कॉस थीटा में वन बाई टू मान किसका है, कॉस साठ का। किसका मान है, साठ का। तो थीटा की वैल्यू आपकी कितनी निकल के आई, साठ। अब यहां पर करना है कॉस फोर थीटा की वैल्यू, तो cos four into sixty means कितना हो जाएगा, कॉस दो सौ चालीस। कितना हो जाएगा, कॉस दो सौ चालीस। कॉस दो सौ चालीस की वैल्यू कैसे निकालेंगे, यहां से निकालेंगे हम, 180 प्लस में 60 कर देंगे, कितना हो जाएगा, 240। अब यहां पर देखिए एक फार्मूला आपको याद होगा ए एस टी सी, तो ए एस यानी कि ये 180 से ऊपर जा रहा है तो वहां पर tan पॉजिटिव होता है और कॉट पॉजिटिव होता है, तो यहाँ पर आपका कॉस का कॉस ही रहेगा, तो आपका हो जाएगा कॉस 60, लेकिन किसका, माइनस का। कॉस 60 की वैल्यू जो होती है वो रख दीजिए माइनस का एक बटा दो, यानी कि इसका आंसर कितना हो जाएगा, माइनस का एक बटा दो। अब अगले क्वेश्चन पर आपको लेकर चलेंगे, <clears throat> question number 18। Question number 18 देखिए क्या है, यहां से देख लेते हैं हम, tan thirty plus tan forty five, tan forty five upon में क्या है, वन माइनस का tan थर्टी और इंटू tan फोर्टी फाइव। तो यहां पर आपको करना क्या है, यहां पर आप इसकी वैल्यू रख देंगे, tan थर्टी की वैल्यू कितनी है, वन बाई रूट थ्री, और tan पैंतालीस की वैल्यू है वन, तो यहां पर क्या हो जाएगा, one minus one by root three और इंटू वन। अब यहां पर सॉल्व कर दीजिए, इसके नीचे एक है, इसके नीचे भी एक है, एलसीएम आपका रूट थ्री आ जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा one plus root three, one plus root three, और यहाँ पर हो जाएगा रूट थ्री माइनस का वन अपान रूट थ्री, ये कैंसिल हो जाएगा। अब यहां से आप क्या करोगे, यहां पर लिखा है under root three plus one, upon में लिखा है अंडर रूट थ्री माइनस का वन। यहां पर अगर हम करते एक चीज देखिए, यहां पर एक चीज और मैं बता दूं आपको, tan A plus tan B one minus tan A tan B, तो यहां पर आप इसको ऐसे भी कर सकते थे tan thirty plus forty five, तो यहां पर हो जाता tan पचहत्तर। तो tan पचहत्तर के मान नहीं मालूम होता है, लेकिन यहां पर एक बात ध्यान दीजिए, जो मान हम निकालेंगे वो tan पचहत्तर का आपका मान होगा, वहां पर आप डायरेक्ट भी इसको रख सकते हैं। ये भी आपका tan पचहत्तर का मान होगा, लेकिन यहाँ पर परमानेंट करा देंगे।
तो अंडर रूट थ्री प्लस का वन अपान में अंडर रूट थ्री प्लस का वन हो जाएगा। वहाँ पर ए प्लस बी का होल स्क्वायर बनेगा तो तीन प्लस एक प्लस टू रूट थ्री हो जाएगा। और अपान में ये A square minus B square तो तीन माइनस एक यानी कि आपका हो जाएगा दो कामन, तो आपका हो जाएगा टू प्लस रूट थ्री और अपान में टू, टू से टू कैंसिल कर देंगे। ये आपका जो है टू प्लस रूट थ्री जो है ये इसकी वैल्यू हो जाएगी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा पूछा जाता है, कभी-कभी <clears throat> बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण रूप से पूछा जाता है। तो ये आपका हो जाएगा टेन पचहत्तर की वैल्यू, और जो टेन पचहत्तर की वैल्यू होती है वही काट पंद्रह की वैल्यू भी ये होती है, यानी काट पंद्रह की वैल्यू भी आपकी यही हो जाएगी नाइनटी माइनस थीटा के हिसाब से। तो ये क्वेश्चन हम लोगों ने कंप्लीट किए हैं इतने। अब <clears throat> एक क्वेश्चन और ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए क्या है, वो भी बहुत आसान क्वेश्चन है। कॉस ए बराबर है रूट थ्री बाई में टू, तो कॉस थीटा की कॉस ए में थीटा में मान किसका होता है, कॉस थर्टी की वैल्यू ये होती है। तो यहाँ पर आपको साइन टू का मान निकालना है, तो इससे कोई दिक्कत नहीं है। Sine two A equal to कितना हो जाएगा, साइन टू इंटू थर्टी, तो कितना हो जाएगा साइन सिक्सटी, और साइन सिक्सटी की वैल्यू भी क्या होती है, वही होती है जो कॉस थर्टी की होती है, रूट थ्री बाई टू। तो ये क्वेश्चन हम लोगों ने कंप्लीट किया। अब देखिए कुछ क्वेश्चन अभी बचे हुए हैं, वो क्वेश्चन जो है हम लोग सॉल्व करेंगे। जिसने वीडियो को अभी तक शेयर ना किया हो, सब्सक्राइब ना किया हो, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैंने बताया है कि सोमवार, बुधवार, शनिवार आपको जो है इसका वन शॉट वीडियो मिलता रहेगा। जैसे मैथ का कॉन्सेप्ट खत्म होगा उस तुरंत मैं फिजिक्स और केमिस्ट्री के भी वीडियो जो है इसी प्रकार से वन शॉट वीडियो में बनाकर दूँगा कि जो जो चीजें उसमें से आने वाली होंगी वो आपको इसमें आराम से मिल जाएँगी। तो आइए हम देखते हैं जो हमारे शेष क्वेश्चन जो बचे हुए हैं वो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी लेते हैं। इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा पूछे जाते हैं। क्वेश्चन है यदि tan टू ए, क्या दिया है, tan two A is equal to cot A minus का एटीन दिया गया है। कह रहा कि जहाँ टू ए जो है क्या है, न्यूनकोण है, तो ए का मान ज्ञात करना है। तो यहाँ से आप क्या करोगे, कॉट नब्बे माइनस का टू ए हो जाएगा equal to cot A minus का एटीन हो जाएगा। कॉट से कॉट कैंसिल होगा तो नाइनटी माइनस का क्या हो जाएगा, टू ए इक्वल टू यहाँ पर हो जाएगा ए माइनस का एटीन। ए उधर ले जाएँगे तो क्या हो जाएगा, three A equal to one zero eight यानी कि एक सौ आठ। सॉल्व कर देंगे कितना आ जाएगा, तीन त्रिका नौ, तीन छंग अट्ठारह, ए का मान कितना आ गया भैया छत्तीस। दो दो नंबर के सारे क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखिए, इसका पहला पार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए क्या दिया गया है, tan forty eight, tan twenty three, tan forty two और टेन सिक्सटी सेवन। प्रूव करना है वन के इक्वल। अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, पहले सिस्टम बनाएँगे किसको किसके साथ रखें। अब देखिए आठ दो दस, चार चार आठ एक नौ, ये नब्बे हो जाएगा, इसको एक साथ रखेंगे। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, टेन फोर्टी एट हो गया, इसको चेंज ना करें, टेन तेईस को भी चेंज ना करें। अब यहाँ से चेंज करना स्टार्ट कर दें, जिसका जिसके साथ संबंध था वो दूसरे वाले को चेंज कर दें। तो क्या हो जाएगा, नाइन्टी माइनस का इसको हम फोर्टी एट लिख सकते हैं, और इसको आप ये लिख सकते हो टेन नाइन्टी माइनस का कितना, ट्वेंटी थ्री। तो यहाँ से आपका हो जाएगा tan forty eight और टेन ट्वेंटी थ्री और ये आपका हो जाएगा कॉट फोर्टी एट और ये आपका हो जाएगा कॉट ट्वेंटी थ्री। तो ये इसके साथ हो जाएगा, ये इसके साथ हो जाएगा, इनकी वैल्यूज हो जाएंगी वन, क्योंकि मैंने बताया टेन इंटू कॉट ए, इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसका इसका मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। ये क्या है, कॉट अड़तीस, सॉरी कॉस अड़तीस कॉस बावन माइनस का साइन अड़तीस और साइन बावन, आपको प्रूव करना है जीरो बराबर। तो एक तो इसका आसान सा तरीका है, ये सूत्र बना है cos A cos B minus sine A sine B, means cos A plus B का सूत्र बनना है। किसका बनना है, कॉस ए प्लस बी का सूत्र बनना है। तो अड़तीस प्लस बावन मीन्स कितना हो जाएगा, ये आपका कॉस नब्बे हो जाएगा, और कॉस नब्बे की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। अब एक तो ये सूत्र से बता दिया, दूसरा जरा देखते हैं कि दूसरे तरीके से ये लग पाता है कि नहीं लग पाता है। तो उसमें क्या करेंगे आप देखिए, कॉस अड़तीस कर दिया और यहां पर क्या कर देंगे, कॉस नाइन्टी माइनस का अड़तीस कर दें और माइनस का साइन क्या कर दें, यहां साइन अड़तीस कर लेते हैं और यहां पर आप क्या कर देते हैं, साइन नाइन्टी माइनस का अड़तीस कर दें। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा कॉस अड़तीस और ये आपका हो जाएगा साइन अड़तीस और यहां पर आपका हो जाएगा साइन अड़तीस और वहां पर क्या हो जाएगा कॉस अड़तीस। अब देखिए दोनों सेम कंडीशंस लिखी हैं, यानी कि ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, इसका मान क्या आ जाएगा जीरो। आइए देखते हैं लास्ट के कुछ क्वेश्चन जो बचे हुए हैं उसको मैं बता दूं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू दिया क्या है, टू कॉस फिफ्टी एट अपॉन में साइन थर्टी टू माइनस का रूट थ्री और उसके बाद है कॉस अड़तीस और कॉसेक बहत्तर बटे टेन पंद्रह टेन साठ और टेन पचहत्तर। अब देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो यहां पर हो जाएगा टू, इसको कन्वर्ट करते हैं कॉस नाइन्टी माइनस थर्टी टू। मैंने बताया कि ज्यादा आपको सोचने की जरूरत नहीं, नीचे वाले एंगल को ही इसमें से माइनस कर देते हैं। अब यहां पर आपका हो जाएगा sine thirty two minus under root three, यहां पर क्या होगा आपका हो जाएगा, यहां पर हम बड़ा ब्रैकेट लगा लेते हैं तो ये आपका हो जाएगा कॉस अड़तीस। अब इसको चेंज कर दें तो क्या हो जाएगा कॉस, सॉरी कॉसेक, क्या होगा कॉसेक नाइन्टी माइनस थर्टी एट। अगर नाइन्टी माइनस थर्टी एट करेंगे कितना हो जाएगा अड़तीस दो, ये ज़्यादा हो जाएगा, कितना हो जाएगा ज़्यादा हो जाएगा। तो इसको हम ऐसे ही रखते हैं, ये इसको हम ऐसे ही रखते हैं, कॉसेक सेवेंटी टू ही रखते हैं। अब यहाँ पर टेन पंद्रह को चेंज कर दें क्या हो जाएगा नाइन्टी माइनस का कितना हो जाएगा, नाइन्टी माइनस का हो जाएगा आपका सेवेंटी फाइव। टेन साठ की वैल्यू आपको पता है अंडर रूट थ्री होती है। टेन पचहत्तर कितना हो जाएगा, टेन पचहत्तर आपका हो जाएगा, टेन पचहत्तर ही रखें। यहाँ पर थोड़ा देखते हैं कॉस से कॉस अड़तीस है और कॉस बहत्तर दिया गया है, तो यहाँ पर अगर करेंगे हम लोग तो 90 से, आइए देखते हैं, थोड़ा सा क्वेश्चन मिस्टेक हो गया था, यहाँ 72 नहीं है, कितना है 52 है। तो यहाँ से हम आइए फिर देखते हैं इसको, ये आपका हो जाएगा 90 माइनस का कितना, ये आपका 38 इसको लिख सकते हैं। तो यहाँ से आपका हो जाएगा टू कॉस का हो जाएगा साइन 32 हो गया, और अपान में ये आपका कितना हो जाएगा भैया, साइन 32 हो जाएगा। यहाँ पर अंडर रूट थ्री और यहाँ पर आप जब कैंसिल करो, सॉल्व करोगे तो कॉस 38 है, ये आपका सेक होगा, कितना होगा, सेक हो जाएगा, सेक 38 हो जाएगा, और अपान में ये आपका हो जाएगा कितना, काट 15 हो जाएगा, काट 75, और ये टेन सेवेंटी फाइव को इसके साथ में कर लेते हैं तो 75 हो गया, और इंटू अंडर रूट थ्री। तो आप अंडर रूट थ्री से इसको कैंसिल आउट कर दीजिए, और साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा, कितना बचा टू माइनस का। यहाँ पर देखिए ये दोनों मिलकर भी सेक और कॉसेक के जो एंगल बराबर होते हैं तो उसकी वैल्यू भी वन हो जाती है, और यहाँ पर भी काट और टेन की वैल्यू वन हो जाएगी, तो यहाँ पर इसकी वैल्यू भी वन हो जाएगी और इसकी वैल्यू भी वन हो जाएगी, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा वन, तो टू से वन गया आपका वन हो गया। अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, इसमें दिया गया है थ्री कॉट ए बराबर में फोर, तो ये कितना हो जाएगा, कॉट ए की वैल्यू यहाँ से निकल कर आएगी फोर बाई थ्री। अब वहां पर देखिए क्या लिखा गया है, one minus tan square A by one plus tan square A लिखा गया है, इक्वल टू दिया गया है कॉस स्क्वायर ए माइनस का साइन स्क्वायर ए दिया गया है। अब कह रहा है कि जांच करना है कि ये दोनों बराबर हैं कि नहीं, तो सबसे पहले ये तो फार्मूले ही होते हैं किसके, कॉस टू ए के, और ये भी आपका फार्मूला कॉस टू ए का है, तो ये ऐसे ही इसके मान जो है क्या है, बराबर हैं। अगर यहाँ पर कॉस टू ए का ये फार्मूला हो गया, अब यहाँ से जब हमें कॉट ए का मान रखना है, क्या रखना है, कॉट ए का मान हमें रखना है, ये दोनों सूत्र जो है वो क्या होते हैं, बराबर हो जाते हैं। तो यहाँ से हम ऐसे ना करके हम थोड़ा सा ये भी कर लें, यहाँ पर हम tan ए का मान निकाल लें, तो tan ए का मान जब निकालेंगे आप तो कितना हो जाएगा, तीन बटे में चार। यहाँ से हम पाइथागोरस की परमे लगा देंगे, पाइथागोरस की परमे लगाएंगे तो कितना हो जाएगा, ये लंब है आपका तीन हो जाएगा और ये आधार आपका चार हो जाएगा, कर्ण आपका कितना हो जाएगा, पांच हो जाएगा। तो यहां से आप मान निकालोगे साइन ए का तो कितना हो जाएगा, तीन बटे में पांच, और कॉस ए का मान कितना हो जाएगा, चार बटे पांच। अब यहां पर इनके मान रख के सॉल्व करिए तो वन माइनस तीन बटे चार का होल स्क्वायर हो जाएगा, अपान में वन प्लस तीन बटे चार का होल स्क्वायर। अब यहां पर भी मान रखें, कॉस ए का मान कितना है, चार बटे पांच का होल स्क्वायर, साइन का मान है कितना, सॉरी यहाँ पर टेन का हाँ तीन बटे चार है और ये चार बटे पाँच, ये तीन बटे पाँच है, तीन बटे पाँच। अब बोथ साइड सॉल्व करें और दोनों इक्वल हो जाएँ तो ये आपका कितना हो जाएगा, ब्रैकेट ओपन करके सॉल्व करेंगे तो सोलह माइनस का नौ हो जाएगा बटे में सोलह, यहाँ पर चार चौक सोलह और प्लस का नौ बटे में सोलह बराबर कितना हो जाएगा, सोलह बटे पच्चीस और माइनस का नौ बटे पच्चीस। सोलह से सोलह कैंसिल, सोलह से नौ गया सात बचा और ये पच्चीस हो गया आपका। यहाँ पर भी सोलह से नौ गया तो कितना बचा, सात बटे पच्चीस, दोनों बराबर हैं। मैंने बताया था पहले ही कि ये एक ही के सूत्र हैं तो मान कितने आएंगे, बराबर आएंगे, तो ये आपका प्रूव हो गया। दो क्वेश्चन आपके और बचे हुए हैं जो मुझे लग रहा है कि आ सकते हैं एग्जाम में, इसलिए मैं उनको भी बताने का प्रयास कर रहा हूं, बता दे रहा हूं पूरा। और ये एक ऐसा वीडियो मैंने बनाया है कि जिसमें से अलग से कोई क्वेश्चन आने के पूरे चांस नहीं है, फुल चांस है इसी वीडियो से क्वेश्चन आपका बनेगा। ये एक ट्रायंगल दिया गया है आपको, ये आपका हो जाएगा पी क्यू आर। यहां पर समकोण कौन सा है, क्यू समकोण है। क्यू को क्या बता रखा है, ये क्यू मान लेते हैं इसको, और इसको मान लेते हैं पी। अब यहां पर आपको कुछ दिया गया है कि P R plus Q R, P R plus Q R का मान आपको दिया गया है कितना, वो दिया गया है पच्चीस सेंटीमीटर। कितना दिया गया है, पच्चीस सेंटीमीटर दिया गया है। और पी क्यू का मान कितना दिया गया है, पांच सेंटीमीटर दिया गया है। अब यहां से इसको सॉल्व करेंगे। इस त्रिभुज से अगर हम पाइथागोरस की थ्योरम लगाएंगे तो देखिए क्या होगा, वहां पर हो जाएगा पी आर का स्क्वायर बराबर पी क्यू का स्क्वायर और प्लस का क्यू आर का स्क्वायर। अब यहां से आप क्या करेंगे, मान निकाल लीजिए किसका, पी आर का मान निकाल लेते हैं। तो पी आर बराबर यहां से आपका हो जाएगा पच्चीस माइनस क्यू आर। अब रख दीजिए मान, तो यहां पर हम रख सकते हैं क्या, क्यू आर माइनस का, सॉरी यहां पर पी आर का मान क्या रखेंगे आप, पी आर का मान आपको रखना है यहाँ, तो वहां से आएगा पच्चीस माइनस क्यू आर का whole square equal to P Q की वैल्यू दी गई है पांच का स्क्वायर प्लस क्यू आर का स्क्वायर वैसे ही रखेंगे। अब ए माइनस बी का होल स्क्वायर यहाँ पर ओपन करेंगे तो कितना हो जाएगा पच्चीस पच्चीस एम छः सौ पच्चीस और माइनस का पचास क्यू आर और प्लस का क्यू आर स्क्वायर बराबर में पच्चीस और प्लस का क्यू आर स्क्वायर हो जाएगा। क्यू आर स्क्वायर से क्यू आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। अब ये इसको इधर लाएंगे और इसको उधर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा पचास क्यू आर, और इसको इधर लाएंगे तो आपका कितना हो जाएगा छह सौ पचास, सॉरी पच्चीस से ये इधर, इसको आप उधर ले जा रहे हैं तो ये कितना हो जाएगा छह सौ बचेगा यहाँ पर। बात समझिए, ये उधर जाएगा आपका, ये इधर आएगा तो कितना हो जाएगा छह सौ, जीरो से जीरो कैंसिल, और ये आपका कितना हो जाएगा बारह पंचे साठ। तो क्यू आर की वैल्यू कितनी आ गई बारह सेमी। अब आपको निकालना है पी आर का मान, तो पी आर बराबर क्या था पच्चीस माइनस का क्यू आर, तो ये कितना हो जाएगा पच्चीस माइनस का बारह मीन्स तेरह सेंटीमीटर। ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हुआ। अब लास्ट क्वेश्चन एक है जो कि इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर पच्चीस।
बिंदु सी पर समकोण है, एक समकोण त्रिभुज एबीसी में, तो यहाँ पर tan ए का मान कितना दिया गया है, ये ध्यान ध्यान देना है एक। तो tan ए, tan में एक किसका मान होता है 45 का, यानी कि ए की वैल्यू आपकी कितनी आ गई है 45। आपको मान किसका निकालना है, two sine A into cos A का, इक्वल टू वन प्रूव करना है आपको। तो अगर हम इस साइड को लेकर चलते हैं तो ये फार्मूला आपका लिखा हुआ है साइन टू ए का, साइन टू ए का, ये साइन टू ए का फार्मूला है। तो यहाँ पर, यहाँ पर भी डायरेक्ट मान रख सकते थे साइन टू ए का, तो कितना हो जाएगा टू इंटू फोर्टी फाइव, कितना हो जाएगा साइन नब्बे, और साइन नब्बे की वैल्यू क्या होती है वन। इस प्रकार से पच्चीस क्वेश्चन बनता है। यहाँ से अलग आपके कोई क्वेश्चन नहीं आने, सारे क्वेश्चन यहीं से आने हैं। तो इसको जो है जरूर देखिए और सब्सक्राइब करिए, शेयर करते रहिए।